तो दोस्तो आज की बड़ी अप्डेट में सबसे पहले बात करेंगे तरतीय समेश्टर प्रमोट धर्णा प्रदर्शन लेटेश्ट अप्डेट के बारे में और दोस्तो नई सिच्छक बरती 2021 की भी लेटेश्ट अप्डेट देखेंगे सिच्ट अप्डेट 2021 एड्मिट कार्ड को लेकर एक बड़ी खुशकबरी आ रही है और दोस्तो आपको बता दे जिन बच्चों का पेपर जनवरी में पड़ेगा उन बच्चों का भी दोस्तो प्री एड्मिट कार्ड को जारी कर दिया गया है एक और दोस्तो महत्पूर केपे में 10-5 रुपे खरचा करेंगे तो उसको अभी नहीं करना है जब तक दोस्तो आपका फाइनल एड्मिट कार्ड यह आ जाता देखिए जैसे यूपी टेट कामारा फाइनल एड्मिट कार्ड जब आया था उसमें आप देख सकते हैं दोस्तो रेश्टेशन नमर रोल दिया गया लेकिन अभी सेंटर कहां बना यह नहीं दिया गया ठीक है जब आपका दोस्तो यह फाइनल वाला एड्मिट कार्ड आएगा तब आप इसका प्रिंट आउट निकलवाईएगा इसमें अभी आप फिलाल अपना पैसा मत खर्च करिए ठीक है तो एड्मिट परिच्छाओं के लेकर यह बड़ी अपडेट है एक और दोस्तो बड़ी अपडेट आई यूपीटेट परिच्छा चुनाओं से पहले कराने के तयारी में योगी सरकार है सच्चियू ने सभी जिलों के दोस्तों डियम को लिखा है पत्र अब देखे दोस्तों मामला चु नौ से पहले पेपर कराने के तयारी है मामला किधर जा रहा है अब बच्चों की भी समझ के बाहर हो रहा है एक और दोस्त अपडेट आ रहे जो की बड़ी अपडेट है यूपीटेट पेपर लिख के आरोपी रिमांड पर उगलेंगे राज जिया दोस्तों क्या मामला है पूरी अपडेट हम इस वीडियो में देखेंगे तो चले दोस्तों एके करके आज की सारी अपडेट को देखेंगा और आपको बता दे फेल छात्रों के लिए पर सबसे बड़ी अपडेट है जब 2019 बैच का दोस्त हमारा रिजल्ट गोसित हुआ था सेकंड समेश्टर का ज दोस्तों अभी सिर्फ पास हुए छात्रों के लिए है जो बच्चे पास हुए 23,000 अगर आप छात्रों में आपका नाम आता है तब आपको प्रमोट किया जा सकता है लेकिन अगर आप फेल छात्र में अभी भी काउंट हो रहें तब फिर आपके लिए दोस्तों प्रमोट क हो चुका है उसको अगर आप डाउन्लोड करना चाहिए तो तुरन डाउन्लोड कर सकते हैं हमने कमेंट बॉक्स में आप लोग को लिए लिंक दिया है बाकि दोस्तों डियरेट चतुर समेश्टर का भी बज़ी हमने लिंक दे रखा है जैसे लिंक एक्टिवेट होगा सबसे सेले आप अपना रिजन्ट आसानी से मात्र दो सेकेंड में डाउन्लोड कर पाएंगे फिलाल दोस्त अभी समय कि आप लोग सीटेट का डाउन्लोड करें और चेक कर लिजे कि आपका सेंटर आकर किस जिले में गया है देखे दोस्तों यह ज़्यादा जरूरी क्यों बन जा जाएंगे तो कुल मिला के दोस्तों यह सरकार आपके साथ बिजनेस कर रहे हैं अब बताएए जब बारासों रुपए दोस्तों आपने सीटेट ऑनलाइन आविदन करते समय दे दिया है तो अगर आपका घर से सेंटर मा लेते 500 किलोमेटर दूर बन गया तो 500 किलोमेटर आन जिलों में बन जा लेकिन बताएए यह दोस्तों सरकार की तैयारी है अब ज़र इस अबडेट को देखते हैं योगी सरकार उत्तर पदे सिच्छक पातरता परिच्छा यूपीटेट दोजार एकिस तो यूपीटेट का दोस्तों पेपर आउट होने के बाद निरस्त की जा कर रहे चात्रों में खासा नाराजगी है सरकार इस नाराजगी को जल से जल यूपीटेट परिच्छा को पुना आउज़ित करके दूर करना चाहती है क्योंकि दोस्तों यूवा भारी संक्या में मत दाता हैं जिस कारण से सरकार हर आल में यूवा को साथ जोड़कर रखना चाहती हैं इसलिए दोस इस बार परिच्छा आउज़ित होने से पहले सासन पूरी तरह से तयारियों को सुनिश्चित कर लेना चाहता है इस संबंद में प्रमुख सचिव सासन ने सभी जिलादिकारियों को एक पत्र भेज कर पूर्व प्रस्तावित सभी परिच्छा किंदर पर किसी प्रकार की कमी पाई जाती है तो उसे बदलने की जरूरत है तो संसोधित परिच्छा किंदरों की सूची और अभ्यरतियों के बैठने की छमता की सूचना सच्वी परिच्छा निमक प्रादिकारी को भेज दी जाए गौर्टलाबे दोस्तों के 28 नॉमबर को आयोजित यूपीटेट 2021 परिच्छा पेपर आउट होने के कारट परिच्छा को दोस्तों निरस्त कर दी गई थी ऐसे में विदान सभा चुनाओं से पहले तैस समय में तैन येमों के अनुरूप यूपीटेट परिच्छा को सुचिता पूर्ड और नकल विहीन कराना बहुत ही बड़ी चुनाओती है जिया दोस्त ये बड़ी बात है जो कि हम आपके सामें रख रहे हैं तो भेजा यूपीटेट का पेपर अगर पेपर लीक नहीं होता उस हिसाब से अच्छा कासा किंद्र हैं जिनके खिलाब सामोहिक नकल या पेपर आउट करने आदी की सिकायते सामने आई हैं उन किंद्रों के स्थान पर सबसे पहले राज किये या साहता प्राप्त मात्मिक विद्ध्यालियों और महाविद्ध्यालियों CBSE, ICSE, मानित्या प्राप्त अच्छी शवी वाले विद्ध्यालियों को केंद्र बनाया जाएं तो कुल मिला के दोस्त इस बार भईया सरकार पूरी तयारी में है और उमिद्ध दोस्त हम यहीं करेंगे कि इस बार भईया पेपर आउट किसी भी कीमत पर ना हो पेपर आउट होता तो भईये चातरों का भविस से खत्रे में पढ़ जाता देखिए अगर यूपी टेट का पेपर हो चुका होता तो इस समय हम लोग सिच्छक बरती की बात कर रहे होते हैं कि नई सिच्छक बरती का नोटिफिकेशन कब तक आएगा लेकिन अभी भी दोस तो मामला यूपी टेट में ही अटका पड़ा हुआ है तो दोस्तों बात कर रहे थे कि अपडेट है यूपी टेट को गिरेटर नोगडा उत्तर प्रदेश सिच्छक पातरता परिच्छा यूपी टेट के पेपल लीक मामले में गिरपतार किये गए निलंबिस सचीव परिच्छ ने कहा है कि यह बड़ी स्तर का फरजी वाड़ा है इसमें मुख्य आरोपियों के अलाबा कई अन्य आरोपी जुड़े हो सकते हैं यह पता लगाना जरूरी है कि आरोपियों ने किस-کिस से और कितने रुपय में प्रसनपत्र का सौधा किया था प्रस्नपत्र लेने वाले आरूपियों ने कितने अभेरतियों से पेपल लीग होने की दोस्तो जानकारी होने पर परिशा रद कर दी गई थी, मामले में 30 नॉम्बर को सूरजपूर, कोतवाली में केस भी दर्ज किया गया था। HDF में अनुब प्रसादवा संजय उपाद्या को गरपतार किया था, दोनों से दोस्तो जाच तीन ने गहनता से पूछताच की लेकिन सुरुवाती पूछताच में कई महतपूर जैनकारी नहीं मिल पाई थी, मुख्य मंत्री योगिया दितना आते इस मामले को गंभीरता से ल बाड किया है, मामले की 200 गहनता से जाच के लिए, SIT गठित की जा रही है, इसमें पुलिस और HDF का दिकारी होंगे, प्रकरण में पूर में सामने आ चुका है, कि संजय उपाद्या धनकौर इससे डायट के प्रचार रहते, इसी दोरान उनकी दोस्तिय अनुप्रसास से उस का पेपर, तो ये भी बड़ी अपडेट है, तो जो भी दोस्त अपडेट निकल कराएंगे, उस अपडेट को हम आप तक पहुचाते रहेंगे, फिलाल आपको बता दे, शात्रों का भाईए धर्दा प्रदर्शन लगातार जा रही है, तरती समिश्टा प्रमोट को लेकर, जो भी अपडेट आईगी, उस अपडेट को हम आप तक पहुचाएंगे, ठीक है, वीडियो को दोस्त आप लोग को अदिक सदिक अपने दोस्तों के साथ सेयर करना है, ताकि आपके दोस्त भी जरा इसको देखें, बाकि जो बच्चे धरने में नहीं पहुच रहें, तो कम पास्वेशात्रों को ही प्रमोट कर देंगे ये, तो कम से कम इस बर जब परिच्छा कराए जाएगे, तो उसे में ठ्रट समिश्टा का एक्जाम भी कराया जाएगा, फोर्स का भी करा लिया जाएगा, और हो सकेगा, तो सेकेंड समिश्टा का बैक पेपर भी कराए जाएगा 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 जाएगा.